अगर सालों से आपकी छाती में बलगम जमा हुआ है जिसकी वजह से आप बार बार बीमार हो जाते हैं, या फिर आपकी गले में बलगम जमा हुआ है, खांसी, jhukam, sardi, एलर्जी की शिकायत रहती है, तो ये सब इस वजह से रहती है कि आपकी छाती में, फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है। तो आज इस बीमारी का मैं एक बहुत ही Simple घरेलू इलाज लेकर आई हूँ जो आप एक बार बना सकते हैं और फिर हफ्ते भर तक यूज़ करके अपनी बीमारी जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ हमें चाहिए तेजपात के पत्ते, जिन्हें हम बे लीफ भी कहते हैं। अक्सर इन्हें आपने खाने की चीज़ों में डाल के यूज़ किया होगा, लेकिन इसका ऐसा घरेलू इलाज आप देखेंगे तो आप भी शॉक्ड रह जाएंगे। इन तेजपात के पत्तों को हम इसी तरीके से टुकड़ों में कट कर लेते हैं, तोड़ लेते हैं। ये हमने बस छः से सात तेजपात के पत्ते लिए, हमें बहुत ज़्यादा तेजपात के पत्ते नहीं लेने, हम बस हफ्ते भर का ये जो रेमेडी है वो बना के तैयार कर रहे हैं। यहाँ मैंने कुछ adrak के पीसेस लिए हैं, इनको मैंने अच्छे से धो लिया था, फिर मैंने छील लिया। छीलने के बाद मैंने छिलके को फेंका नहीं है, अभी मैंने साइड से रख लिया। इन छिलकों को मैं adrak, adrak के जो छिलके हम जैसे चाय बनाते हैं, मैं adrak डालते हैं, उनकी जगह हम छिलके डाल के उसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उनमें भी बहुत रस रहता है। और ये जो बाकी बची adrak है, इनको हम पतले पतले पीसेस में कट कर लेते हैं। अक्सर आपने adrak के काफ़ी फ़ायदे सुने होंगे, आपने adrak का सूप भी पिया होगा जो कहते हैं कि हमारी sardi में काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। लेकिन जब ये तेजपात के पत्ते और कुछ और सामग्री के साथ जब मिक्स होकर जो मैं रेमेडी बता रही हूँ वो बनाएंगे तो आपकी जो सालों की पुरानी बीमारी भी है वो भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। adrak के पीसेस मैंने कट कर लिए, तेजपात के पत्ते पीसेस तैयार कर लिए हैं। तो अब एक पैन गैस पे रखती हूँ, उसमें मैंने बस आधा लीटर पानी डाल रही हूँ, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ते के लिए ये इलाज बना रहे हैं। एक हफ्ते में हमारी बीमारी सही हो जाती है तो आधे लीटर पानी में काम हो जाता है। इसमें मैंने डाल दी है adrak के पीसेस जो कट करके रखे हैं, और adrak को एक बार इसमें अच्छे से मिक्स करती हूँ। गैस को भी थोड़ा सिम ही रखती हूँ। ये जो तेजपात के पत्ते हैं इनको मुझे अच्छे से वॉश करना होता है, फिर यूज़ में लेना होता है। तो हम दो बार इसको कम से कम अच्छी तरीके से तेजपात के पत्तों को वॉश कर लेते हैं, और जब पानी से, अच्छे पानी से इनको वॉश करने के बाद इसमें ही पैन में डाल देते हैं। इसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ लौंग। तो लौंग के भी मैं ये सात पीसेस इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि सात दिन के लिए हम ये रेमेडी बना रहे हैं तो सात पीसेस ही मुझे इसमें डालने होते हैं। इसके बाद इनको अब मुझे अच्छे से खदकाना होता है, उबालना होता है। फ्रेंड्स, इसकी बनने की खासियत कैसे आपको पता चलेगी कि कैसे ये हमारा रेमेडी जो है तैयार हो गई है। जैसे हम अभी ये सारी सामग्री देख रहे हैं, सब बिल्कुल पानी के ऊपर है, adrak, तेजपात के पत्ते, लौंग। लेकिन जब ये रेमेडी हमारी तैयार हो जाती है, लेकिन इसमें अभी और सामग्री डालेंगे लेकिन वो बाद में डालेंगे, तो ये हमारी कैसे पता चलती है, जब हमारी ये जो सामग्री है बिल्कुल पानी के नीचे जाके बैठ जाती है। यही इसकी पहचानने की तरकीब है। तो इसको हो सकता है ऐसा करने में आपके सात मिनट भी लग सकते हैं, आठ मिनट भी लग सकते हैं, लेकिन तब तक आपको उसे उबालते रहना है, बॉईल करते रहना है। तो ये देखिए, आपने इसे इतनी देर तक बॉईल करेंगे तो उसके बाद ये जो सारी सामग्री है, तेजपात के पत्ते हैं, adrak है, वो पानी में अपने आप ही नीचे जाके थोड़े से बैठ जाएंगे।
बहुत Simple इलाज है ये। तेजपात के पत्ते अक्सर हमारे घर में रहते हैं, adrak हमारे घर में रहती है, तो ये आप sardi jhukam में कभी भी बनाइए और इससे अपनी सारी बीमारियां दूर कर दीजिए। देखिए आप देख सकते हैं, तेजपात के पत्ते हो, चाहे adrak हो, चाहे लौंग हो, सारे पनीर के नीचे जाके बैठ चुके हैं। मतलब जैसे मैंने बोला था ये हमारा बिल्कुल मिक्सचर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो गैस को बंद कर देती हूँ और इसको अब मैं नॉर्मल टेम्परेचर पे आने देती हूँ। जैसे ही ये मेरा बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तो इसको मैं छान के एक बोट में भर लेती हूँ, जिसमें भी आप स्टोर करके रखना चाहते हैं, क्योंकि हमने ये एक हफ्ते के लिए बनाया है, अभी हमें इसे तुरंत पी के ख़त्म नहीं करना होता। तो ये एक बोट में मैं इसका सारा रस छान लेती हूँ, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसका रस जो है निकाल लेती हूँ। ये मैंने इसका रस जो है निकाल लिया है। इसमें अब मेरे को एक ऐसी खास सामग्री डालनी होती है, ये है हमारा हनी, शहद। तो ये शहद दो स्पून इसमें मैं डाल देती हूँ। इससे एक तो ये है कि adrak में काफ़ी तीखापन होता है जो हमारे गले में बहुत ज़्यादा लगता है, वैसे तो वो फ़ायदा करता है, लेकिन अगर आप इसमें शहद डालते हैं तो वो आपके जो तीखेपन को थोड़ा नॉर्मलाइज कर देगा और बिल्कुल अच्छा लगेगा पीने में। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं, इसे शहद पीना पसंद नहीं करते, इग्नोर करते हैं, तो आप इसे स्किप किए करके भी डायरेक्टली इसको पी सकते हैं। ऐसा शहद डालना ज़रूरी नहीं होता। शहद डालने के बाद इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब देखिए ये तो मेरा जो मिश्रण है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको अब ढककर मतलब बिल्कुल बंद करके इसको रख दीजिए, स्टोर कर लीजिए और हफ्ते में डेली सुबह बस एक ग्लास इसको पी लीजिए पानी डाल के, जैसे अभी मैं बता रही हूँ आपको कैसे पीना है, और आपकी सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी। तो ये एक स्पून ये मिश्रण मैं लेती हूँ एक ग्लास में, एक से दो स्पून, बाकी का अब मैं ढककर बिल्कुल बंद करके रख दूंगी। और इसमें मैं डालती हूँ ये पानी, आधा ग्लास करीब पानी इसमें मैं डाल देती हूँ। गर्म पानी ही डालना होता है, गुनगुना पानी इसे। गर्म पानी डालने के बाद इसमें मैं डालती हूँ नींबू का रस। नींबू का रस भी आपका ऑप्शनल रहता है, अगर आप डालते हैं, अगर आपको थोड़ा खट्टा मीठा पसंद हो तो तभी डालें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसे बिल्कुल नींबू का रस इसमें डाल देती हूँ, इसे मिक्स करती हूँ और अब इसको मैं पी लेती हूँ। बाकी बच्चे को स्टोर कर देती हूँ, डेली सुबह उठकर मैं पीऊँगी और इसको भी पी लेती हूँ। अभी ये थी मेरी आज की स्पेशल रेमेडी जो आपकी sardi jhukam सालों की जमी balgam को सबको दूर कर देगा और पीने में भी Simple है, स्वादिष्ट लगता है और बनाने में इतना Simple है कि इसे आप आसानी से बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी आज की रेमेडी पसंद आई होगी। कैसी लगी कमेंट्स में बताइएगा। मैं आप लोगों से कोई नई अच्छी रेसिपी या फिर कोई अच्छी रेमेडी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। आप इसे देखते रहिए, इसे अपने घर पे ज़रूर बनाइए। Bye bye.